इस वीडियो में हम दीखेंगे कि किस तरीके से Microsoft Excel की टेबल में मास्किंग परफॉर्म कर सकते हैं इस टेबल में मैं तीन मेथड्स यूज करूँगा जिनके थुरू हम मास्किंग को इंप्लिमेंट कर सकते हैं । पहला मेताट है मैं यूज करने वाला हूँ मेताट का नाम है फॉर्म अगर आपको पर फॉर्म करनी है और फॉर्मेट करना है वह सब्सक्राइब कर दूगा लेकिन अलगा कॉलम रखा इसके लिए यहां पर जेटा को पेस्ट करूंगा, सिलिक करूंगा इसको, अपने कीबोर्ड से ctrl 1 त्रिस करूंगा, और यहां बस आपको जनरल औप्षन में ली जाए गई, आपको custom औप्षन में जाना है, यहां से जनरल औप्षन को आपको रिमूब करना है, अपने keyboard से आपको एक बार zero type करना है और अगर आपको last के six digits को यहाँ पर mask करना है I mean hide करना है तो आपको एक बार comma apply करोगे तो आपकी last की जो three digits है nine three तो वो हट जाएंगी अगर आप दुबारा comma apply करोगे तो आपकी जो last की again three digits है six seven nine वो हट जाएंगी और आपको अपनी keyboard से six times यहाँ पर x type कर देना है capital a small जो भी आप जाएंगी और जैसी आप okay करोगे आप देखोगे कि आपकी जो column c है वहाँ पर last की जो six digit हैं वो hide हो चुकी है so this is one of the way दूसरा method है substitute method substitute method के use करके हम कैसे hide कर सकते हैं इस वीडियों में हम देखेंगे तो सब्सक्राइब मुझे यहां पर again hide करना करा आप सेम जगे पर masking करना चाहते हूँ that is fine मैं यहां पर दूसरा चीज़ यूज कर सकता हूं कि अगर substitute function को यहां पर मैं call करूं तो मुझे किस पर substitute function को लगाना है तो मैं यहां पर लगाना चाहता हूं लास्ट की six digits पर मुझे इसको अप्लाई करना है तो मैं क्या करूंगा कि यहां से left function पर यूज करूंगा और left से मैं इस आधार card number से initial की six digits को change कर लूँगा कॉम apply करूंगा और जो बाकी की six digits हैं उसको मैं एक्स के थूँ replace कर दूँगा और bracket close कर दूँगा आप देखेंगे कि मेरी यहां की जो six digits हैं यहां पर वह mask हो गई हैं यहां पर मैंने last की की थी यहां पर मैंने starting की की हैं और इस same formula को आप drag and drop करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी initial six digits masked हो चुकी हैं यहां पर अगर आप चाहते हैं कि आपको lift की ना करके same ही हो जो column C में आपने किया है तो आपको यहां पर right function लगा देना है और enter कर देना है आप right function लगाएंगे sorry my bad यहां पर आप जाएंगे right function को call करेंगे रेके close कर देंगे और आप देखेंगे कि यहां भी हाइड हो जुकी है पीस्ता मेतारे कॉंकेट कॉंकेट मेतार के यूज़ करके अगर आप करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे यहां पर हम इसीच को देखेंगे तो यहां पर आपको कॉंकेट function को call करना है और किस पे concatenation perform करना है तो आपको concatenation perform करना है last की six digits पे तो आप क्या करेंगे initial की six digits जो है उनको concatenation function में लिप function का यूज़ करके आफ कर लेंगे यहां से आप सिर्क करेंगे 6 digits आपको चाहिए इन 6 digits का concatenation आपको करना है इन last की 6 digits को जिसको हम replace कर देंगे X के साथ और bracket close कर देंगे आप देखेंगे कि जो आपके आधार काट के last की 6 digits है वो यहाँ भी mask हो चुकी है और इस तरीके से same formula को आप ड्रेके ड्रॉक करेंगे और आप पाएंगे कि आपकी सारी last की 6 digits as it is hide हो गई है जो हमारी expectation थी तो यह तीन तरीके हैं जो मैं यहाँ पर discuss कर रहा था और कुछ एक और भी तरीके हैं जो हम किसी और वीडियो में देखेंगे और इस तरीके के अगर आउट वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो please do subscribe this channel